नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सिर्फ दो से तीन खजूर आपके शरीर को फौलाद बना देंगे। कब्ज, वजन बढ़ना, रक्त बढ़ाना, हृदय, मर्दाना ताकत, सूखी खांसी इत्यादि 200 रोगों का रामबाण उपाय है। जी हाँ, खजूर फल पौष्टिक तत्वों का बहुत बड़ा खजाना होता है। यह शरीर की सप्त धातुओं की पुष्टि करके शरीर को फौलाद की तरह बनाने में सक्षम होता है। इसके बारे में एक तथ्य यह भी है कि खजूर का पेड़ जितना बड़ा होता है, इसके फल उतने ही छोटे होते हैं। मूल रूप से यह अरब देशों में पाया जाता है और अपने स्वाद और गुणों के कारण आज संपूर्ण विश्व में समान रूप से पाया जाता है। खजूर को ही सुखाकर छुहारा बनाया जाता है। खजूर से हमको क्या स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होते हैं, इस हमारे वॉइस ओवर में आज हम सब यही जानेंगे। खजूर में पाए जाने वाले पोषक तत्वों में fibre, vitamin A, B complex, vitamin K, iron, copper, magnesium, manganese इत्यादि पाए जाते हैं। अब बात करते हैं खजूर से मिलने वाले स्वास्थ्य लाभों के बारे में। खजूर के चमत्कारी फायदे। कब्ज में स्थायी आराम। जी हाँ, कब्ज का मुख्य कारण होता है आंत में खुश्की होना और खजूर आंतों की खुश्की को पूरी तरह से ख़त्म करता है। खजूर के द्वारा कब्ज को पूरी तरह ख़त्म करने के लिए रोज़ सुबह दो तीन खजूर को एक कटोरी ताज़े पानी में डुबो कर रख दीजिए और रात होने तक रखा रहने दीजिए। रात को सोते समय इन खजूरों को खूब चबा चबा कर खा लीजिए। यह प्रयोग सात से पंद्रह दिनों तक लगातार कीजिए, आपको फ़र्क नज़र आने लग जाएगा। वजन बढ़ाने में ये बेहद लाभकारी होता है। खजूर में सभी पोषक तत्व तो पाए ही जाते हैं, इसके अतिरिक्त यह कैलोरी और ग्लूकोज का भी बहुत अच्छा स्रोत है, जिस कारण से यह दुबले पतले लोगों में वजन बढ़ाने का काम कर सकता है। वजन बढ़ाने का लाभ उठाने के लिए 14 साल से अधिक उम्र के लोग रोज पूरे दिन में 10 से 12 खजूर खूब चबा चबा कर खाएं, उनको लाभ होगा। इसके साथ ही ये ऊर्जा देता है। खजूर में शरीर को तुरंत ऊर्जा देने की प्राकृतिक शक्ति होती है, क्योंकि इसमें शुगर अधिक मात्रा में पाई जाती है। यह शुगर ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों ही रूपों में उपलब्ध होती है। इस कारण से जब भी शरीर को अधिक ऊर्जा की ज़रूरत होती है तो दो से तीन खजूर खा करके ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। नाड़ी तंत्र को मजबूत करता है ये। शरीर का नाड़ी तंत्र सबसे ज़्यादा उलझे हुए तंत्रों में माना जाता है। संपूर्ण शरीरेंद्रियों का मस्तिष्क के साथ संपर्क मुख्यतः नाड़ी तंत्र के द्वारा ही संभव हो पाता है। खजूर नाड़ी तंत्र का परम मित्र सिद्ध होता है। खजूर में उपलब्ध पोटेशियम नाड़ी तंत्र के लिए बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही साथ यह रक्तचाप को नियमित रखता है और हृदय को भी मजबूत करता है। खून की कमी को ये दूर करता है। खजूर में शरीर के लिए लाभकारी और शरीर द्वारा आसानी से स्वीकार किया जाने वाला आयरन तत्व पाया जाता है। अतः खजूर की कमी से परेशान लोगों के लिए खजूर वास्तव में किसी वरदान से कम नहीं है। रक्त अल्पता के रोगियों के लिए रोज दो बार दो दो खजूर खाना पर्याप्त होता है।
मर्दाना ताकत आती है इससे। प्रतिदिन खजूर खाने और साथ में दूध पीने से शरीर को भरपूर शक्ति मिलती है। खजूर के सेवन से मर्दाना ताकत में वृद्धि होती है, शरीर में शक्ति आती है। दो खजूर को दूध में उबालकर खाने से और साथ में वही दूध पीने से शरीर में शक्ति का संचार होता है। हृदय रोग, जी हाँ, हृदय रोगी यदि चार से पाँच खजूर रोज खाएँ तो यह उनके रक्त वाहिनियों में रक्त का संचार सरल कर देता है, जिससे रक्त संचार के अवरोध होने से हृदय रोग की भावना नष्ट हो जाती है। कमर दर्द में ये राहत देता है। दो खजूर को जल में उबालकर उसमें दो तीन ग्राम मेथी दाना का चूर्ण मिलाकर रोज खाने से महिलाओं का कमर दर्द जल्दी ही ठीक हो जाता है। अगर आपको नजला है तो खजूर को काली मिर्च के चूर्ण के साथ दूध में उबालकर पीने से पुराना सूखा नजला भी ठीक हो जाता है। सूखी खांसी भी दूर होती है। जी हाँ, खजूर, मिश्री, मक्खन मिलाकर गर्म दूध के साथ खाने से सूखी खांसी ठीक होती है। लीवर और तिल्ली, पाँच से सात खजूर रात भर पानी में भिगोकर सुबह उनकी गुठली निकालकर गुदे को शहद के साथ खाने से लीवर और तिल्ली बढ़ने के रोग खत्म हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने कि खजूर बहुत ही मीठा होता है, जिसके कारण से यह शरीर में खून की शुगर के स्तर को एकदम से बढ़ाता है। अतः मधुमेह के रोगियों को खजूर का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे रोगी यदि खजूर खाना ही चाहते हैं तो पहले अपने चिकित्सक से परामर्श जरूर कर लें, इसके बाद ही खाएं। लेकिन बाकियों के लिए ये बहुत ही कारगर औषधि है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने आज की ये जानकारी आप सभी के लिए थी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।